नमस्कार दोस्तों, Self Made Tutorial में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के लेक्चर सीरीज में देखेंगे आप लोग पुनर्जागरण। पुनर्जागरण क्या है, पुनर्जागरण का अर्थ क्या होता है, पुनर्जागरण का शुरुआत कब, कहाँ और कैसे हुई, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और पुनर्जागरण की विशेषता क्या थी। ओके, तो आप लोग जानते होंगे कि पुनर्जागरण मध्यकाल के बाद यूरोप इतिहास में, यूरोपीय इतिहास में मध्यकाल के बाद पुनर्जागरण की शुरुआत हुई थी। भारत में जैसे पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को। तो ये है भारत के संदर्भ में, लेकिन अभी इसको हम लोग विश्व संदर्भ यानी कि यूरोप, विशेष रूप से यूरोप के संदर्भ में पढ़ेंगे। तो आइए पहले हम यहाँ देख लेते हैं कि पुनर्जागरण का अर्थ क्या होता है। पुनर्जागरण यानी शब्द से ही ऐसा लग रहा है कि पुनः जागना, फिर से जागना, यानी कि वो व्यवस्था, वो सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक वो व्यवस्था जो पहले अच्छी थी लेकिन मध्यकाल में सुसुप्तावस्था में आ गई, फिर उसके बाद फिर से उसमें एक नई चेतना जागृत हुई, तो उसे कहा गया पुनर्जागरण। चौदहवीं और सत्रहवीं सदी के बीच विश्व इतिहास में मानव जीवन को प्रस्फुटित करने के उद्देश्य से, यानी मानव जीवन में फिर से एक नया जोश, उमंग और नई चेतना लाने के उद्देश्य से जो सांस्कृतिक और धार्मिक प्रगति आंदोलन हुए, उन्हें ही पुनर्जागरण कहा जाता है। इस पुनर्जागरण के फलस्वरूप जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में, क्यों ना हो सामाजिक क्षेत्र हो, राजनीतिक क्षेत्र हो, आर्थिक क्षेत्र हो, उनमें ज्ञान का उद्धार हुआ और एक नई चेतना जागृत हुई। पुनर्जागरण काल में कला, साहित्य, विज्ञान के क्षेत्र में नवीन प्रयोग हुए, नए अनुसंधान हुए और ज्ञान प्राप्ति के नए-नए तरीके खोज निकाले गए। इसे परलोकवाद और धर्मवाद के स्थान पर मानववाद को प्रतिष्ठित किया। किसने? पुनर्जागरण ने। यानी पुनर्जागरण के द्वारा ही मानववाद, मैं आगे आपको बताऊंगी कि मानववाद होता क्या है। पुनर्जागरण में विशेष रूप से मानवतावाद को ही ज़्यादा तरजीह दिया गया। अब हम आगे देखते हैं।
यूरोप में पुनर्जागरण की कुछ प्रमुख विशेषताएँ। विशेषता क्या थी? नवीन विचारों का उदय। जब पुनर्जागरण हुआ, एक नई चेतना लोगों में जगी, तो ये पुनर्जागरण ने किस किस क्षेत्र को प्रभावित किया? वो जीवन का क्षेत्र है, जीवन के किस क्षेत्र को प्रभावित किया, तो देखते हैं यहाँ, या ये कह सकते हैं कि उसकी विशेषताएँ क्या थी। नवीन विचारों का उदय, कला और स्थापत्य कला, साहित्य के क्षेत्र में प्रगति, राजनीति, विश्वविद्यालय शिक्षा, महिलाओं की स्थिति, भौगोलिक खोजें एवं वैज्ञानिक आविष्कार। अब एक एक करके हम यहाँ इन टॉपिकों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं नवीन विचारों का अभ्युदय। सबसे पहले पुनर्जागरण जो हुआ, हमें नई चेतना जो जगी, उसके द्वारा मनुष्य में एक नया विचारों का उदय हुआ। उनमें तर्क और प्रयोग के आधार पर चिंतन जागृत हुई। यानी पुनर्जागरण से पहले लोग धर्म, कर्म, अंधविश्वासों को ज़्यादा, अंधविश्वासों में ज़्यादा विश्वास करते थे। उन्हें, उनके यदि कोई व्यक्ति मनुष्य को संचालित करता था तो वो था धर्म और अंधविश्वास। लेकिन इस पुनर्जागरण काल में मध्ययुगीन अंधविश्वासों के स्थान पर मानव ने तर्क यानी लॉजिक और प्रयोग प्रैक्टिकली रूप पर आधारित चिंतन पर बल दिया। अरस्तु के तर्कशास्त्र का लोगों पर गहरा प्रभाव पड़ा। अरस्तु के अलावे पेरिस, बोलोन, ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज आदि विश्वविद्यालय ने तर्क आधारित चिंतन पर बल देते हुए उसी विचारधारा को उचित मानने पर जोर दिया जिसे तर्क की कसौटी पर कसा जा सके। तर्क यानी होता है लॉजिक। लॉजिक यानी कोई घटना घटी तो क्यों घटी। यदि कोई कह दे कि ये भगवान की कृपा है तो इसे नहीं मान लेना है कि हाँ भगवान की कृपा है। कोई भगवान की कृपा या ये कहे कि आ, कोई जादू, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये किसी कारण से कोई साइंटिफिक रीजन रहा होगा जिसके कारण से वो घटना घटी होगी। इसे कहते हैं तर्क। तो उस समय एक नई चेतना जो जगी वो था तर्क आधारित चेतना या चिंतन। दूसरा, दूसरी इसमें विशेषता है मानववाद। यानी कि पुनर्जागरण काल में की एक प्रमुख विशेषता जो थी वो विशेषता थी मानववाद, यानी मानव को प्रमुखता दी गई।
मानवतावाद यूरोप में पुनर्जागरण विचारधारा की प्रमुख केंद्र थी। प्राचीन यूनानी सभ्यता और संस्कृति के समर्थक पेट्रोक को मानववाद का जनक कहा जाता है। पेट्रोक जो थे, वैसे तो पेट्रोक के पहले दांते जो इटली के रहने वाले थे, उन्हें मानववाद का जन उन्होंने मानववाद की शुरुआत की, यानी कि मानव को तरजीह देना उन्होंने शुरू किया, क्योंकि उन्होंने ये, उनका कहना था कि इस विश्व में जो भी क्रियाएँ हो वो मानव के हित में हो। इसी को आगे बढ़ाया पेट्रोक ने। पेट्रोक भी इटली का ही रहने वाला था और इन्होंने भी मानववाद को तरजीह दी, इसीलिए इन्हें मानववाद का जनक कहा जाता है। मानवतावादी अवधारणा में मध्ययुगीन धार्मिक अंधविश्वासों को दैवीय मामलों और मोक्ष की प्राप्ति के स्थान पर मानव मात्र के कल्याण पर विशेष बल दिया गया। यानी मैंने पहले ही आपको बताया कि इसमें मनुष्य अपनी ज़िंदगी जो जी रहा हो उसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि हाँ उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो, उसके लिए वो अपने समय बर्बाद करे या किसी दैवीय शक्ति में विश्वास करे, बल्कि उनका उद्देश्य ये होना चाहिए जिससे किसी मनुष्य या मानव को कोई तकलीफ ना हो। इस बात पर जोर दिया गया और पेट्रोक भी इसी का समर्थक था। उन्होंने कहा कि मानव का जीवन महत्वपूर्ण है, अतः पृथ्वी पर मानव का आदर करते हुए उसके जीवन को सुधारने के लिए हर संभव प्रयत्न किए जाने चाहिए। पुनर् पुनर्जागरण काल के प्रमुख मानवतावादी मानवतावादी आगे जैसे कि दांते हुए, पेट्रोक हुए, उसके बाद से Michelangelo, Machiavelli, Leonardo da Vinci, Sante Alberti, Shakespeare, Duke of Mantua आदि थे। ड्यूक ऑफ मंटुआ ने तो मानववाद का एक शिक्षण केंद्र स्थापित कर लिया था। उक्त सभी मनीषियों के कारण पुनर्जागरण में इतिहास और साहित्य सृजन की प्रमुख विषय मानववाद ही बन गया और साहित्य और इतिहास को अब मानविकी कहा जाने लगा। यानी आप देखते हैं कि सब्जेक्ट जो होता है, सब्जेक्ट में एक ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट होता है, यानी कि ह्यूमैनिटीज जिसमें मानववाद के संबंध में, बट ये ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट जो निकल के आया वो मानवतावाद से ही निकल के आया, जिसमें साहित्य और इतिहास को तरजीह दिया जाता है, यानी साहित्य और इतिहास को महत्व दिया जाता है। भले ही इतिहास को अभी सोशल साइंस के अंतर्गत पढ़ते हैं, लेकिन पहले इतिहास भी ह्यूमैनिटीज के अंतर्गत ही, यानी मानव मानविकी शास्त्र के अंतर्गत ही था। ओके, तो ये तो एक महत्वपूर्ण जानकारी हुई कि मानविकी का उद्भव कहाँ, कब और कैसे हुआ।
अब हम लोग देखेंगे पुनर्जागरण में मानववाद के महत्व को देखते हुए तत्युगीन कला साहित्य में भी इसकी अभिव्यक्ति हुई। सहज सौंदर्य की उपासना पर जोर दिया गया। सहज सौंदर्य, सौंदर्य ऐसा नहीं जो अलौकिक हो, अलौकिक सौंदर्य नहीं, लौकिक सौंदर्य पर जोर दिया गया। सहज सौंदर्य की उपासना पर विशेष जोर दिया गया। पुनर्जागरण काल के प्रमुख चित्रकार लियोनार्डो दा विंची का मानवतावादी दृष्टिकोण इसके इस लेख से परिलक्षित होता है कि उन्होंने एक अपना एक स्टेटमेंट दिया। किसने? Leonardo da Vinci. मैं आपको बताऊंगी कि लियोनार्डो दा विंची कौन है। आप हमेशा आप उनके एक चित्रकार के रूप में आप उन्हें जानते हैं, लेकिन ये चित्रकार जो है पुनर्जागरण काल के चित्रकार हैं, जिनकी चित्रकारी है मोनालिसा। मोनालिसा पेंटिंग के बारे में आप सभी जानते होंगे, कितने भावात्मक चित्रकारी है उनकी। तो उन, उन्होंने ही एक स्टेटमेंट दिया कि अच्छे चित्रकार के दो प्रमुख चीज़ों का चित्रण करना होता है, मनुष्य और उसके मन की भावनाएं। कि मनुष्य और उसके मन में, मतलब उसके मन के अंदर कि कैसी और कौन सी भावनाएं या किस तरह के विचार चल रहे हैं, उसकी अभिव्यक्ति होनी चाहिए। ओके, आगे हम लोग लियोनार्डो दा विंची के जो भी पेंटिंग्स हैं हम लोग डिटेल्स पढ़ेंगे। अभी हमने पढ़ा मानववाद, कि मानववाद या मानवतावाद के संबंध में पुनर्जागरण काल के मानववादी विचारकों के विचार क्या थे। दूसरा टॉपिक जो था कला और स्थापत्य, यानी पुनर्जागरण काल में कला और स्थापत्य के क्षेत्र में भी सुधार हुए, या ये कहें कि प्रगति हुई। जैसे स्थापत्य कला यानी आर्किटेक्चर, पुनर्जागरण काल के वास्तुविदों ने गोथिक शैली के स्थान पर जिस नई शैली का प्रयोग किया उसे Renaissance स्थापत्य कला के नाम से जाना जाता है। एक नई शैली का यानी जो भी पेंटिंग हो, चित्रकारी हो, कला या स्थापत्य कला हो, उसमें एक नई तरह की शैली का विकास हुआ। उसे Renaissance स्थापत्य कला के नाम से जाना जाता है। Renaissance स्थापत्य की नवीन शैली में यूनानी, रोमन तथा अरबी शैली का मिश्रण किया गया था। इस नवीन शैली का प्रारंभ इटली में हुआ, तत्पश्चात अन्य यूरोपीय देशों में इनका प्रयोग किया गया। पुनर्जागरण काल के स्थापत्य का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण रोम स्थित सेंट पीटर का गिरजाघर था। इसका निर्माण ब्रामते ने शुरू कराया था। बाद में माइकल एंजेलो तथा राफेल ने भी इसके निर्माण में योगदान दिया।
इस प्रकार हम देखते हैं कि इटली में विकसित पल्लवित स्थापत्य कला की यह नवीन शैली द्रुत गति से पश्चिमी यूरोप के अन्य देशों में भी फैल गई। और आपको बात एक एक बात मैं और बता दूँ कि ये मानववाद हो या पुनर्जागरण हो, सबसे पहले इसकी शुरुआत कहाँ हुई थी? इटली में। अब हम आते हैं जैसे स्थापत्य स्थापत्य कला के बारे में हम पढ़ा कि पुनर्जागरण काल में गोथिक शैली के स्थान पर एक नई शैली, Renaissance शैली की वृद्धि हुई या विकास हुआ। अब हम करते हैं चित्रकला। माइकल एंजेलो पुनर्जागरण काल का एक महान स्थापत्यकार होने के साथ साथ एक प्रमुख चित्रकार और मूर्तिकार भी था। चित्रकला। उसने वेटिकन के गिरजाघर की दीवारों पर 20 वर्षों से अथक परिश्रम से जो चित्रकला चित्रित की, वह उनकी महानता का द्योतक है। इस चित्रकला में अंतिम निर्णय लास्ट जजमेंट नामक चित्र सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस चित्र का, इस चित्रों का प्रभाव इटली के चित्रकार राफेल द्वारा निर्मित विश्व प्रसिद्ध सिस्टाइन मैडोना और मैडोना ऑफ the chair चित्रों में देखा जाता है। राफेल की गणना संसार के सर्वश्रेष्ठ चित्रकारों में की जाती है। माइकल एंजेलो का चित्र मानव का पतन की गणना भी संसार के सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्रों में की जाती है। इसके अलावा लियोनार्डो दा विंची के मोनालिसा और लास्ट सपर की गणना भी प्रसिद्ध चित्रों में की जाती है। पुनर्जागरण युग में इटली के जियाटो की चित्रकला का पुनर्जागरण इटली के जियाटो को चित्रकला का जन्म जन्मदाता कहा जाता है। यानी चित्रकला के क्षेत्र में Michelangelo, Giotto, Leonardo da Vinci, Raphael, ये सारे ऐसे महान चित्रकार थे जिन्होंने पुनर्जागरण काल के समय में अपनी चित्रकारी से लोगों के मन में एक नई कला, नए चेतना को जागृत किया। मूर्तिकला। पुनर्जागरण काल की एक प्रमुख विशेषता थी मूर्तिकला, जिसको हम लोग पढ़ रहे हैं स्थापत्य और कला और आ, कला के क्षेत्र में। इटली में पुनर्जागरण कालीन मूर्तिकला का प्रवर्तक दोनातेलो था, जिसने तत्कालीन बच्चों और पुरुषों की अद्वितीय मूर्तियां बनाई। इस काल के अन्य प्रमुख मूर्तिकार गिबर्टी और माइकल एंजेलो थे। इटली की मूर्तिकला ने कालांतर में अन्य यूरोपीय देशों की मूर्तिकला को भी प्रभावित किया। यानी कि गिबर्टी पुनर्जागरण काल के और दो प्रमुख मूर्ति कला के पृष्ठपोषक कौन थे? माइकल एंजेलो और गिबर्टी। एक बात मैं आपको बताऊँ कि माइकल एंजेलो का बार बार नाम आता है, तो आपको घबराने की बात नहीं, क्योंकि माइकल एंजेलो सिर्फ मूर्तिकार ही नहीं, एक चित्रकार, एक उपन्यासकार, एक संगीतकार भी था और एक विचारक, इतिहासकार तो था ही। ओके, अब हम देखते हैं संगीत कला। मध्यकाल में गिरजाघर में संगीत वर्जित था। पुनर्जागरण के साथ ही संगीत के क्षेत्र में पर्याप्त उन्नति हुई। जर्मनी के मार्टिन लूथर ने न केवल एक नवीन धर्म का प्रादुर्भाव किया, अपितु उसने स्वयं कुछ धार्मिक एवं अन्य गीतों का संकलन भी किया। इस युग की एक और विशेषता यह भी थी कि स्वर, ताल, राग एवं पद्धति में भी हुए परिवर्तनों के साथ साथ यंत्रीय संगीत का भी विकास हुआ। संगीत कला पर यूनानी, हिब्रू और रोमन आदर्शों का ही प्रभाव पड़ा। इटली के गियोवानी पोलेस्ट्राइना इस समय का लोकप्रिय एवं प्रख्यात गायक था। संगीत कला के क्षेत्र में भी विकास हुआ, यानी कि अब आप समझेंगे कि जब वह संगीत वर्जित था वहाँ के गिरजाघरों में, तो किस तरह से, तो एक नए तरीके के स्वर, ताल और राग की पद्धति की शुरुआत की गई इस काल में। इसके अलावा संगीत कला पर यूनानी, हिब्रू और रोमन आदर्शों का प्रभाव पड़ा। इस तरह इसकी शुरुआत कहाँ हुई? सबसे पहले इटली में ही हुई। ओके, अब हम आगे बढ़ेंगे साहित्य के क्षेत्र में प्रगति। पुनर्जागरण काल की एक प्रमुख विशेषता थी साहित्यिक विशेषता, जिसको हम लोग साहित्यिक क्षेत्र में भी ये कहेंगे। साहित्य साहित्यिक क्षेत्र के क्षेत्र में प्रगति। साहित्य चौदहवीं शताब्दी तक यूरोप की इतालवी, स्पेनी, फ्रांसीसी, जर्मन, अंग्रेजी आदि क्षेत्रीय भाषाओं में जनता की अपनी भाषा में नाम मात्र का साहित्य लिखा गया था। अब हम लोग यहाँ जो देखेंगे कि पुनर्जागरण काल में साहित्य के क्षेत्र में क्या प्रगति हुई, तो ऐसा नहीं है कि पुनर्जागरण काल से पहले साहित्य नहीं लिखे जाते थे, लिखे जाते थे, लेकिन उन साहित्यों का प्रभाव आम व्यक्ति पर कम था या वो ज़्यादा प्रभावित नहीं कर पाते थे। इसके कारण क्या है? साहित्य के क्षेत्र में प्रगति। तो चौदहवीं शताब्दी तक यूरोप की इतालवी, स्पेनी, फ्रांसीसी, जर्मन, अंग्रेजी आदि क्षेत्रीय भाषाओं में जनता की अपनी भाषा नाम मात्र का साहित्य रखा गया था। अपनी अपनी भाषा में नाम मात्र का साहित्य लिखा गया था। अभी तक यूरोप में जो भी साहित्य की बहुलता थी, वह सब चाहे साहित्यिक ग्रंथ हो या शास्त्रीय, सभी ग्रंथ लैटिन में ही लिखे जाते थे। यानी कि साहित्य जो लिखे जाते थे वो लैटिन भाषा में लिखे जाते थे और वो लैटिन भाषा का पहुँच जो था आम जनता तक नहीं था। तो साहित्य की रचना पुनर्जागरण काल की प्रमुख विशेषता थी। इतालवी साहित्यकार यानी इटली के साहित्यकार दांते की कृति डिवाइन कॉमेडी आधुनिक भाषा में लिखी गई महत्वपूर्ण एवं प्रमुख कृति थी। दांते इतालवी कविता का जनक भी कहा जाता है। उसने अपनी कविताएँ मातृभाषा में लिखी। पुनर्जागरण का पूर्ण प्रतिनिधित्व पेट्रोक के शिष्य जोवानी बुकासिया ने किया। उसने अपनी कथाओं से इटालियन साहित्य को समृद्ध बनाया। बुकासिया की सर्वश्रेष्ठ कृति डेकामेरॉन है, जिसमें सौ कहानी सौ कहानियों का संग्रह है। इसके अलावा साहित्यिक पुनर्जागरण काल में बहुत सारी ऐसी पुस्तकें भी लिखी गई, जिनमें हॉलैंड के रहने वाले निवासी इरेस्मस, जिन्होंने अपनी पुस्तक लिखी प्रेज ऑफ फॉली यानी मूर्खतों मूर्खों की प्रशंसा। इसमें उन्होंने चर्च की बुराइयों, धार्मिक जीवन के खोखलेपन, अंधविश्वासों एवं धर्मशास्त्रों के अज्ञान का खूब मखौल उड़ाया। यह बाइबल के पश्चात पढ़ी जाने वाली सबसे बड़ी पुस्तक और बिकी जाने वाली भी सबसे सर्वाधिक बिकी जाने वाली भी पुस्तक थी। इसके अलावा साहित्य के क्षेत्र में कवि जोफ्रे चौसर को अंग्रेजी काव्य का जनक कहा जाता है, जिसकी सर्वश्रेष्ठ कृति कैंटरबरी टेल्स थी। चौसर के पश्चात इंग्लैंड में पुनर्जागरण के कार्य को टॉमस मूर ने आगे बढ़ाया। चौसर जो था इंग्लिश कविता का, पोएम का जनक था। टॉमस मूर ने उसके काम को आगे बढ़ाया। उसने अपनी कृति यूटोपिया में एक आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया। फ्रांसिस बेकन इस युग का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार था। इसके अलावा अब हम जाते हैं, अगर ये कहें पुनर्जागरण काल के सबसे महत्वपूर्ण नाटककार और कवि था शेक्सपियर, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। समस्त यूरोप ही नहीं, समस्त विश्व के प्रति शेक्सपियर की साहित्यिक देन जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन्होंने अपने नाटकों में Merchant of Venice, Romeo Juliet, Hamlet, Macbeth में किस तरह से सामाजिक अंतर्द्वंद और मानव के विभिन्न पक्षों को उजागर किया है।
शेक्सपियर ने अपनी कृतियों में मानव के सभी संभव भाव और क्षमताओं और दुर्बलताओं का सांगोपांग विवेचन किया है। उसने दुखांत और सुखांत दोनों प्रकार के साहित्य नाटकों की रचना की है। उस साहित्य, अंग्रेजी साहित्य का वही चरमोत्कर्ष परिलक्षित होता है, जैसे कि भारतीय इतिहास के संदर्भ में गुप्त सम्राट का विक्रमादित्य के समकालीन कालिदास के साहित्य में परिलक्षित होता है। वस्तुतः शेक्सपियर के नाटकों की तुलना कालिदास के मालविका अग्निमित्रम, अभिज्ञान शकुंतलम, मेघदूतम से कर सकते हैं। अतः शेक्सपियर यूरोप का कालिदास था। इसी प्रकार पुनर्जागरण काल में दांते, पेट्रार्क, जोफ्रे चौसर ने अपनी कविताओं से, शेक्सपियर ने अपनी कविता और नाटकों से, बेकन ने अपने निबंधों और बुकासिया ने अपनी कथाओं से इस एवं एरेस्मस ने अपने व्यंग्य द्वारा यूरोपीय साहित्य को प्रत्येक क्षेत्र में समृद्ध किया। यानी साहित्य के क्षेत्र के ये विभिन्न रत्न थे जिन्होंने अपने अपने कृत्यों से पुनर्जागरण काल को सुशोभित किया। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि पुनर्जागरण काल के समय में राजनीति किस तरह से प्रभावित हुआ। जहाँ दांते ने डिवाइन कॉमेडी के माध्यम से लोगों में मानव प्रेम, देश प्रेम और प्राकृतिक प्रेम की शिक्षा दी, वहीं अपनी राजनीतिक कृति मोनार्किया, किसकी कृति है मोनार्किया? दांते की, से उन्होंने प्रतिपादित किया कि आज अधार्मिक विषयों में राजशक्ति ही सर्वोच्च होनी चाहिए। सॉरी, अधार्मिक लिखा हुआ है लेकिन यहाँ होना चाहिए धार्मिक। धार्मिक विषयों में राजशक्ति ही सर्वोच्च होना चाहिए। साहित्यिक क्षेत्र की भांति ही राजनीतिक चिंतन के क्षेत्र में भी पुनर्जागरण का अग्रदूत दांते ही था। फ्लोरेंस के इतिहासकार मैकियावेली को, हाँ अभी तो हमने राजनीति के क्षेत्र में डिवाइन कॉमेडी का नाम लिया, लेकिन यदि एक सीधे और सिंपल शब्दों में कहें तो पुनर्जागरण काल में राजनीति के जो जनक कहे जाते थे वो तो मैकियावेली। मैकियावेली ने धर्म को राजनीति से अलग करके डिफाइन किया। उनकी पुस्तक जो है द प्रिंस, उसकी तुलना प्राचीन काल के भारतीय इतिहासकार कौटिल्य से की जाती है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र से, जिसमें सत्ता और राजसत्ता के बारे में विस्तृत चर्चा की गई है। उसी तरह से मैकियावेली ने भी पुनर्जागरण काल में राजनीति को अपनी इस पुस्तक के माध्यम से परिभाषित किया और धर्म और राजनीति या राज्य शक्ति को अलग करके देखा। इसके अलावा दांते, मार्सिलियो, मैकियावेली की श्रृंखला में ही इंग्लैंड का हॉब्स भी पुनर्जागरण काल का एक प्रमुख राजनीतिक चिंतक था।
अब हम देखते हैं विश्वविद्यालय शिक्षा। पुनर्जागरण काल में विश्वविद्यालय शिक्षा को भी बढ़ावा मिला। चौदहवीं शताब्दी के पहले सभी बौद्धिक गतिविधियां चर्च के अधिकारियों द्वारा संपन्न की जाती थी। चौदहवीं शताब्दी तक इटली के शहरों में व्यापार में तेजी आई। इस व्यापार के अनुबंध तैयार करने और लेखा जोखा रखने के लिए वकील एवं नोटरी का एक नया वर्ग तैयार हुआ। विश्वविद्यालय में व्यापारिक आवश्यकता के अनुरूप कानून के अध्ययन पर जोर दिया जाता था। अब पुनर्जागरण काल में जो नई नई चेतना लोगों में जागृत हुई, उस, उससे लोगों को शिक्षित करने के लिए, लोगों में को और जागृत करने के लिए विश्वविद्यालय शिक्षा को भी बढ़ावा दिया गया। पडुआ और वोलगना विश्वविद्यालय कानूनी शिक्षा के केंद्र थे और विश्वविद्यालयों में भी व्यावसायिक शिक्षा प्रदान की जाती थी। और इन विश्वविद्यालय शिक्षा से, या ये कहे कि पुनर्जागरण काल में हुए सुधारों से सिर्फ यूरोप, इटली ही नहीं, पूरा विश्व प्रभावित हुआ। अब हम देखते हैं कि पुनर्जागरण काल से पहले महिलाओं की स्थिति तो दयनीय थी ही। महिलाओं को एक शोषण की वस्तु समझी जाती थी, लेकिन पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति में काफ़ी सुधार हुआ, क्योंकि उसके पहले परिवार और समाज में पुरुषों का वर्चस्व था, महिलाओं की स्थिति दयनीय थी, पुरुषों के संरक्षण में ही महिलाओं की पूरी ज़िंदगी निकल जाती थी। लेकिन पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति में सुधार है तो कुछ बौद्धिक महिलाओं ने कदम उठाए, जिनमें Cassandra, Fidel Marchesa of Mantua, Isabel के प्रयास उल्लेखनीय है। फिडेल ने प्रश्न उठाया कि महिला किस आधार पर पुरुषों की बराबरी करने में असमर्थ है। उन्होंने गणतंत्र की आलोचना की क्योंकि उसमें महिलाओं के ऊपर पुरुषों की इच्छा को प्रधानता दी थी। उन्होंने अपने लेखन द्वारा यह विचार व्यक्त किए कि महिलाओं को आर्थिक शक्ति होनी चाहिए, संपत्ति का आधार होना चाहिए एवं शिक्षा का अधिकार होना चाहिए, ताकि पुरुषों के वर्चस्व वाले समाज में महिला अपनी पहचान बना सके। ओके, तो पुनर्जागरण की विशेषताओं से या पुनर्जागरण काल के सुधारों से जीवन के हर क्षेत्र के साथ ही महिलाएं, महिलाओं की स्थिति में भी सुधार हुआ, महिलाएं भी इससे प्रभावित हुई। अब हम देखते हैं पुनर्जागरण काल में भौगोलिक खोजें और वैज्ञानिक आविष्कार को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया गया। तो इसके बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे। धर्म युद्ध के फलस्वरूप यूरोपवासी पश्चिमी एशिया के संपर्क में आए। कुछ समय तक यूरोपीय लोग पूर्वी एशिया में रहे। इसके प्रभाव में यूरोप ने यूरोपियों ने रेशम एवं दर्पण बनाना सीखा, अपने धातु कर्म कौशल, कौशलों में सुधार किया। यूरोपवासी धान, नींबू, खुबानी, तरबूज उगाना सीखे। सर्वाधिक लाभ यूरोपीय वासियों को भौगोलिक खोजों और ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में हुआ। यानी कि पुनर्जागरण काल में यूरोपवासी अरबों के संपर्क में आए और उन्होंने भौगोलिक खोजों और वैज्ञानिक आविष्कार के क्षेत्र में बहुत कुछ सीखा और सुधार किया और कुछ दूसरे देश भी उससे प्रभावित हुए, जिनमें अरबों ने भारत से ज्योतिष एवं गणित का जो ज्ञान प्राप्त किया था वह सब यूरोपियों ने अरबों से सीखा। अरबों ने चीन से कागज़ बनाना सीखा और इस कला को यूरोपियों ने अरबों से सीखा। यह कला यूरोप के सांस्कृतिक विकास के लिए वरदान साबित हुई। यूरोप में छापेखाने स्थापित हुए और साहित्य के क्षेत्र में अभिनव प्रगति संपन्न हुई। भूगोल के क्षेत्र में अरबों ने उल्लेखनीय प्रगति की थी। उन्होंने दूरबीन का निर्माण किया जो यूरोप वासियों के अत्यधिक काम आया। भौगोलिक अनुसंधान में कुतुबनुमा और एस्ट्रोलैब के आविष्कार ने भौगोलिक खोजों की दिशा में अभूतपूर्व योगदान दिया। यानी यहाँ भौगोलिक खोज और वैज्ञानिक आविष्कार के अंतर्गत हम लोगों ने जो पढ़ा कि जो वैज्ञानिक खोजें हुई, भौगोलिक आविष्कार हुए, जिससे समुद्री यात्राओं को बढ़ावा मिला, जिससे एक समुद्री यात्री एक देश से दूसरे देश में गए, जिससे उपनिवेशवाद को बढ़ावा मिला, साम्राज्यवाद को बढ़ावा मिला। इस टॉपिक को और मैं डील कर सकती थी, लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा जाता है, इसीलिए हमने इसको शॉर्ट करके लिखा है। उस समय जो मुख्य आविष्कार हुए, जैसे एस्ट्रोलैब, दिशा सूचक यंत्र, कुतुबनुमा, इसके अलावा छापाखाना, बहुत सारे वाष्प इंजन, बहुत सारी ऐसे वैज्ञानिक खोजें की गई, जिससे देश की, विश्व की प्रगति हुई, देश की प्रगति हुई। और ये थी पुनर्जागरण काल की विशेषताएं। यानी पुनर्जागरण काल में किस तरह, पुनर्जागरण काल ने किस तरह से विश्व को, यूरोपीय देशों के साथ साथ विश्व को भी प्रभावित किया। तो ये थी पुनर्जागरण काल की प्रमुख विशेषताएं। आप हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। यदि वीडियो में आपको किसी तरह की खामियां दिख रही हो या आप अपना कुछ सुझाव देना चाह रहे हो तो आप हमें ज़रूर कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अब इसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगी औद्योगिक क्रांति, धर्म सुधार आंदोलन, जिसके लिए आप मेरे चैनल को देखते रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। धन्यवाद।